दीपावली के दिन राम आए थे अयोध्या लौटकर।
हम्म। हाँ।
तो मेरा कहना है कि जैसे कि राम आए थे अयोध्या लौटकर तो ये तो उन लोगों के ग्रंथ में लिखा हुआ है कि बैसाख में आए थे राम।
हम्म। हम्म।
तो फिर ये तो कार्तिक चल रहा है।
हम्म। हम्म।
दीपावली मनाते हैं लोग, एक लक्ष्मी गणेश की भी पूजा होती है।
हम्म।
उस दिन पूरे द्वार के आगे अंजोरा पूरा दीप जलाया जाता है।
हम्म।
तो सोचिए लक्ष्मी जी तो उल्लू पर आती हैं बैठकर, और उल्लू को सभी को पता है दिन में दिखाई नहीं देता है।
हम्म।
तो उस दिन तो द्वार पे पूरा उजाला कर देते हैं, तो उल्लू लेकर लक्ष्मी को कैसे जाएँगे उस घर में?
हम्म।
अब देखिए इसमें गौतम बुद्ध हैं, इनका कहीं भी आप चार हाथ देखे हैं तो ये ये नेचुरल है, ये प्राकृतिक है।
हम्म। नहीं। हम्म। हम्म।
अब देखिए लक्ष्मी जी, गणेश जी, सरस्वती जी, उन लोग में चार हाथ जोड़ा गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो किसी भी माँ का चार हाथ होता है।
हम्म। बाजार में धनतेरस और दीपावली को लेकर काफ़ी रौनक देखी जा रही है और काफ़ी हर्षोल्लास के साथ जो है इस त्यौहार को मनाने की तैयारी कर रहे हैं। धनतेरस पर ढेर सारा खूब सामान खरीदा जा रहा है। वहीं जो है धनतेरस के बाद जो दीपावली त्यौहार है उस दिन जो है ऐसा मान्यता है धार्मिक ग्रंथों के अनुसार कि प्रभु श्री राम जो है अयोध्या में आए थे और उन्हीं की खुशी में जो है ये दीपावली जो है जो दीपों का त्यौहार कहा जाता है उसे मनाया जाता है। लेकिन बौद्ध धर्म में जो है इसकी मान्यता क्या है, इस मसले को लेकर हमारे साथ बातचीत करने के लिए वंदना जी हैं जो कि उपासिका हैं बौद्ध विहार की। आ, ये बताइए कि दीपावली नज़दीक है, क्या कहेंगे दीपावली पर?
पहले तो मैं आपको, आपके मीडिया को पहले नमस्कार करती हूँ।
जी।
मेरा नाम वंदना बौद्ध है और मैं इस कर्ण बुद्ध विहार की उपासिका हूँ।
हम्म।
मैं दीपावली पर यही कहूँगी कि जैसे कि कहा गया है आज के दिन, दीपावली के दिन राम आए थे अयोध्या लौटकर।
हम्म। हाँ।
तो मेरा कहना है कि जैसे कि राम आए थे अयोध्या लौटकर, तो ये तो उन लोगों के ग्रंथ में लिखा हुआ है कि बैसाख में आए थे राम, तो फिर ये तो कार्तिक चल रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
अब सुनिए, इसमें दो ऑप्शन हमको दिख रहा है कि और यहाँ पे कहा जाता है कि लक्ष्मी और गणेश की पूजा की जाती है, तो दो लोग का इसमें क्या लेन देन है?
हम्म।
ज हाँ, लक्ष्मी गणेश का पूजा होता है और दूसरे में हो गया कि राम आए उस दिन, तो ये दो लोग का हो गया पर्व।
लक्ष्मी गणेश की। हम्म। हम्म। हम्म।
तो कोई एक ही ना अच्छा कार्य करके आता है, जो कि हमने भी बहुत सी किताबें पढ़ी, लेकिन हमने देखा कि उसमें लिखा हुआ है साफ साफ कि उस दिन गौतम बुद्ध ज्ञान प्राप्त करके उससे एक दिन पहले, जैसे उसको कहते हैं लोग प्रकाश दिवस, उस दिन गौतम बुद्ध ज्ञान प्राप्त करके कपिलवस्तु अपने लौट कर आए थे, बन कर गए थे सिद्धार्थ, लेकिन वहाँ से लौट कर जब आए तो एक गौतम बुद्ध ज्ञानी बनकर आए और लौट कर आए तो उसी दिन सारे कपिलवस्तु के लोग अपने घर से एक एक कैंडल जलाकर पूरे कपिलवस्तु को उजाला में लाकर उनके उस गांव में स्वागत किए लोग।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस खुशी में हम लोग प्रकाश दिवस मनाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये हमने
लेकिन लेकिन हिंदू धर्म में तो दीपावली मनाया जाता है।
यही हमारे कहना है कि दीपावली मनाया जाता है ये हिंदुओं के लिए, लेकिन ये उन लोगों को अभी पूरी इस बात के बारे में पता नहीं होगा, इसलिए कि हम भी उसी में थे पहले।
हम्म। हम्म। हिंदू में ही थे।
पहले हम हिंदू से ही आए हैं, लेकिन जब हमने पाया कि जब राम, हमने भी कुछ किताब को पढ़ा तो जब देखे राम बैसाख पूर्णिमा में, तो फिर ये कार्तिक में क्यों जोड़ दिए लोग?
हम्म। हम्म।
तो कार्तिक में तो गौतम बुद्ध लौट कर आए ज्ञान प्राप्त करके, लेकिन ये दीपावली मनाते हैं लोग, एक लक्ष्मी गणेश की भी पूजा होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस दिन पूरे द्वार के आगे अंजोरा पूरा दीप जलाया जाता है।
हम्म।
तो सोचिए लक्ष्मी जी तो उल्लू पर आती हैं बैठकर, और उल्लू को सभी को पता है दिन में दिखाई नहीं देता है, तो उस दिन तो द्वार पे पूरा उजाला कर देते हैं, तो उल्लू लेकर लक्ष्मी को कैसे जाएंगे उस घर में?
हम्म। हम्म। हम्म।
और दूसरे नंबर बात कि लक्ष्मी आते हैं उस दिन, तो लक्ष्मी जब हर घर में आती है, सभी लोग शौक से, हम उन लोगों को कोई टिप्पणी गलत नहीं दे रहे हैं, हिंदुओं को कह रहे हैं कि जो सब लोग शौक से दीप जलाते हैं, गली गरीब हो या अमीर हो, मुसहर हो या कोई भी जाति धर्म का हो, वो लोग दीपक जलाते हैं कि ताकि हमारे घर में लक्ष्मी आए।
हम्म। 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 जी। हम्म।
लक्ष्मी आने का मतलब कि हमारे घर में धन संपत्ति की और रोग दुखी ना हो कोई।
हम्म। हम्म।
तो उस दिन जब लक्ष्मी के लिए सभी लोग पर्व त्योहार लीप पोत कर खूब बढ़िया से सजा कर उस दिन लक्ष्मी के स्वागत के लिए दीप जलाते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन क्या आज भी लोग अमीर हो गए सभी लोग? लक्ष्मी के आने का मतलब कि हर गरीब के घर में भी कुछ आना चाहिए आमदनी।
बिल्कुल।
तो उस दिन तो लोग हम बहुत से देखते हैं, कोई लोग पूजा पाठ के लिए ऋण कर्ज लेकर उस दिन पूजा पाठ करती है।
हम्म।
जब कर्जा लेकर वो पूजा पाठ करती हैं तो क्या लक्ष्मी यही कहती हैं कि आज कर्जा लो, हम तुम्हारे घर आ रहे हैं, प्रवेश कर रहे हैं, तब तुम्हारे यहाँ धन संपत्ति होगा?
हम्म।
तो ऐसा तो है नहीं। और जैसा कि हम बता ही दिए कि उल्लू को तो दिन में दिखता नहीं है, उल्लू को रात में दिखता है, तो वो लक्ष्मी के किस घर में और कहाँ लेकर जाएगा ये तो कुछ पता नहीं है लक्ष्मी को।
हम्म। हम्म। गणेश जी पर क्या कहेंगे?
अब गणेश जी पर यही कहेंगे तो पहले तो वहीं से हमको ये बात कट गया कि जब शंकर जी उनका सर काट दिए और हाथी का मतलब सर जोड़ दिए, तो वो तो जब सर किसी का कट जाएगा तो वहीं से उसका तो मृत्यु हो गया।
हम्म। हम्म।
तो लक्ष्मी जी आ गई, लक्ष्मी जी आई, गणेश भी आए। अब लक्ष्मी गणेश को क्यों जोड़ा गया हमको नहीं पता, लेकिन लक्ष्मी जी के पति हैं विष्णु, तो अपने विष्णु के साथ होनी चाहिए,
हम्म। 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 लेकिन है गणेश जी के साथ।
लेकिन है गणेश जी के साथ। अब इस पर भी अजीब हमको लगता है इस बात पर, हमको लग हाँ ये तो अब साफ दिख रहा है कि इसमें अब कुछ धांधली जैसा लगता है हमको, हम इसमें अझुरा जाते हैं इसमें।
मतलब क्या लग रहा है कि ये मतलब कुछ चाल लग रही है आपको? कौन धांधली किया इसमें? हम्म।
अब यही कहा जाएगा कि जो हमारे पहले के मनुवादी लोग हैं वही लोग जोड़ दिए हैं ताकि हम लोग अंधकार में हमेशा रहते रहें।
हम्म। हम्म।
पहले हम भी थे, लेकिन आज हम हैं तो क्या हम कहीं से दुखित हैं, या हमारे पास ये नहीं है कि हम एकदम गरीब हैं और ना ही ज़्यादा अमीर हैं, हम मध्यम मार्ग में हैं।
हम्म।
हम अपना जो भी अपना छोटा सा जॉब करके कमाते हैं उसमें अच्छा से खुशी से खाते पीते हैं।
हम्म।
और हम लोगों तक एक ये संदेश देना चाहते हैं कि अगर आप लोग को दीपावली मनानी है तो बहुत लोग कहते हैं कि उस दिन लक्ष्मी आएगी, ठीक, तो ये कहते हैं लक्ष्मी आएगी, ये ना कहें, ये इस याद में जलाएं कि आज के दिन हमारे यहाँ गौतम बुद्ध प्रवेश किए थे, गौतम बुद्ध प्रवेश किए थे ज्ञान प्राप्त करके।
हम्म। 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 जी।
अब ये भी बात आ जाती है, जो व्यक्ति लक्ष्मी है गणेश है, वो तो एक भगवान कहते हैं लोग, तो वो तो मर गए, फिर भी आज तक ये जोड़ दिया गया उसमें कि भगवान के आने से हमारे घर में लक्ष्मी आएगी।
हम्म, भगवान है। हम्म। हम्म।
ये हमको गलत लगता है। अगर हम कहें कि गौतम बुद्ध के आने से हमारे घर में रोशनी होगी, ये गलत है।
हम्म।
हम उनके याद में उस दिन कैंडल जलाते हैं कि उस दिन हमारे ज्ञान प्राप्त करके हमारे गौतम बुद्ध उस दिन कपिल वस्तु लौट कर आए थे, उस याद में हम दीपक जलाते हैं, ना कि उनको पूजते हैं और इनसे उम्मीद बना रखे हैं कि यही हमको धन संपत्ति देंगे।
हम्म। हम्म।
हम तो जो भी करेंगे तभी हमारे पास धन। अगर हम अपने घर में बच्चे को पढ़ा लिखा रहे हैं किस मकसद से, ताकि वो आगे चल के कोई अच्छा डॉक्टर इंजीनियर बने।
जी।
हम ये कहकर तो नहीं कहते कि हमारा बच्चा ना पढ़ेगा और हम भगवान को पूजते रहें, अस्सी गो नारियल चढ़ाते रहें, हमारा बच्चा कल नौकरी पालेगा।
हम्म।
ऐसे करने से तो सरकार हमको नौकरी देगी नहीं।
नहीं।
पढ़ेंगे लिखेंगे, अच्छी डॉगरी लाएंगे, डिग्री लाएंगे, तभी तो हमको नौकरी मिलेगा। आज हम भी काम कर रहे हैं तो हम कर रहे हैं तब तो हमको वेतन मिल रहा है। घर पे बैठेंगे और कहेंगे भगवान के दया से हमारे पास पैसा आ जाए, तो ऐसा तो होगा नहीं।
हम्म। हम्म।
लक्ष्मी के पूजने से हमको पैसा नहीं मिलेगा। उस दिन यही है कि ऐतिहासिक चीज़ है, हमारे गौतम बुद्ध आए थे कपिल वस्तु लौट कर, जो कि उनकी याद में हम लोग एक एक कैंडल अपने घर से जलाते हैं और हम लोगों तक यही संदेश देंगे हर बौद्धिस्ट लोग को, बुद्धिमानी व्यक्ति को, कि अपने घर से भी एक एक कैंडल जलाएं अपने द्वार पे।
हम्म। हम्म। मतलब आपको कहना है कि जो ये दीपावली है बौद्धों का त्यौहार था, लेकिन ये दीपावली लोग हिंदू अपने में इसको जोड़कर बना दिए।
यही बात है।
हम्म।
जैसे कि ये बौद्धों का त्यौहार है, अब एक कहा गया है हर असलियत चीज़ को दबा कर रखा जाता है और जो नकली मतलब धांधली वाला होता है, अंधविश्वास, उसको ऊपर कर दिया जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
और ये आप सभी जानते हैं अच्छाई कभी भी कम होती है, समय लेगी लेकिन बहुत जल्द होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये जो धांधली वाला चीज़ है, जो अंधविश्वास है, उसको क्या करते हैं लोग, बहुत उजियारी से उसको फैला देते हैं ताकि उस पर लोगों का जल्दी फोकस जाता है।
हम्म। हम्म।
एक कहा जाता है किसी भी बच्चे को गलत रास्ता पकड़ाएगा तो जल्दी पकड़ेगा, लेकिन सही रास्ता बहुत समय से पकड़ेगा, बहुत समय लगेगा।
हम्म। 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 हम्म।
उसी तरह ये जो दीपावली मनाते हैं लोग, यही कह दिए हैं कि उस दिन लक्ष्मी आएगी, आपके यहाँ धन प्रवेश होगा, धन आएगी।
हम्म। तो ये जो धनतेरस की पूजा होती है, दीपावली पर होती है, छठ पूजा आ रहा है, तो ये सब अंधविश्वास है आपके हिसाब से फिर?
जी भैया, हमको तो ये अंधविश्वास पूरा लगता है अब, इसलिए कि इसमें हमको कोई भी चीज़ का मतलब हमको दिखना चाहिए ना।
हम्म।
जब हम वो काम किए, हमको पता है कि हम आटा गूंदेंगे, रोटी पकाएंगे, तवा पर डालेंगे तब रोटी मिलेगा, तो उसका मतलब हमको निकल गया।
हम्म। जी।
लेकिन हम ये धनतेरस मनाएंगे या दीपावली पूजा करेंगे तो उससे मतलब हमारा क्या निकल कर ये नहीं आया हमारे पास।
हम्म। तो फिर बेमतलब कहीं ऐसे बना दिया गया त्यौहार।
जी, तो ये बात बेमतलब नहीं हुआ। अगर हम लक्ष्मी पूजते हैं, लक्ष्मी किस लिए? धन दौलत के लिए। तो हम जब लक्ष्मी को पूजेंगे तो उससे हमको हमको धन मिलना चाहिए।
हम्म। जी।
और नहीं तो ये कहें ब्राह्मणवाद लोग कि लक्ष्मी को पूजने से धन नहीं आएगा, उस दिन उस दिन लक्ष्मी के याद में दीपक जलाइए, वो अपने लिए कहें अगर कहना चाहते हैं तो।
हम्म। हम्म।
लेकिन इसमें अंधविश्वास जो जोड़ दिए, पाखंडवाद जोड़ दिए, ये हमको कुछ ठीक नहीं लगता है।
तो ये जितने सारे त्यौहार है सब पाखंडवाद ये नहीं होना चाहिए।
जी।
बौद्धों का त्यौहार जो आप कह रहे हैं कि दीपोत्सव ये मनाना चाहिए।
मनाना चाहिए, हम ये कह रहे हैं कि सभी को मनाना चाहिए, लेकिन हम ये भी नहीं कहेंगे कि बिना जाने, बिना माने और बिना छाने किसी चीज़ को नहीं अपनाना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
अगर हम भी इस चीज़ को मानते हैं तो हम जानते हैं, मानते हैं, तभी छान कर ही इसमें आए हैं।
हम्म।
तो उसी तरह हम किसी भी व्यक्ति को कहेंगे, अगर जो भी सुन रहे हैं इस वीडियो को हिंदू वाले लोग, तो वो अगर कहते होंगे कि ये जो बात कर रही है गलत है, इनका हम क्यों माने, तो यही हम भी कहते हैं क्यों मानेंगे।
हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
किसी भी चीज़ को आप जानिए, मानिए और छानिए, तभी इसको लाइए अपने यहाँ।
देखिए एक बहुत बड़ी आबादी इस देश की जो कि दीपावली का त्यौहार जो है मनाती है, मनाते हैं लोग।
जैसे हम भी पहले थे कि नहीं जानते थे तब तक मानते थे उसको, उसकी पूरी जानकारी हमारे पास थी नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब जानकारी हुई तो हमने ये भी पाया कि अब देखिए इसमें गौतम बुद्ध हैं, इनका कहीं भी आप चार हाथ देखे हैं तो ये ये नेचुरल है, ये प्राकृतिक है।
हम्म। नहीं। हम्म। हम्म।
अब देखिए लक्ष्मी जी, गणेश जी, सरस्वती जी, उन लोग में चार हाथ जोड़ा गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो किसी भी माँ का चार हाथ होता है, इतने सदियों से चला आ रहा है, चार हाथ तो होता नहीं है।
हम्म। नहीं। हम्म।
तो हमारे कहने का मतलब हम जो प्राकृतिक है हम उसी को मानते हैं।
हम्म।
हमें पता है कि हवा अगर बह रहा है तो इससे हमें सांस मिलती है, मतलब लेने देने की।
हम्म। जी।
और अगर हवा ना आए तो हम तुरंत एक मिनट में परेशान हो जाते हैं।
हम्म।
हम कितना हो राम रहीम कृष्ण और मतलब देवी देवता कितना हो नाम ले लें <clears throat> तो उससे हमको हवा आने वाली नहीं है जब तक प्राकृतिक हवा ना दे या हम पंखा ना लगाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अपने सुविधा के लिए इतना कर रहे हैं तो ये प्राकृतिक है, पानी है।
जी। हम्म।
आज देखिए, हाँ प्राकृतिक पर बात की है तो प्राकृतिक कभी अपना धर्म नहीं करता है, ये धर्म निभाता है अपना।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो जब सदियों से चला आ रहा है, उसके अंदर कोई जाति धर्म नहीं है, तो हम इंसानों के अंदर जो साठ से अस्सी साल तक मर जाने वाले व्यक्ति को क्यों धर्म जाति अपने में ये सब जूझ कर लड़ रहे हैं लोग।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये लोग को भी तो अपना धर्म निभाना चाहिए, ताकि कोई आज हम किसी को भी शिक्षा दे रहे हैं तो हम यही कहें, उसको हम क्यों ढकोसला ढकोसला में डालें।
हम्म। हम्म।
हम यही कहें कि आप स्वस्थ रहिए, आप अपने बच्चे को स्वस्थ रखिए, अपने बच्चे को साफ़ सफाई से रखिए, स्कूल भेजिए, ये शिक्षा बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
अब कहेंगे कि जाओ बच्चा पढ़ने से पहले जाओ देवी माँ को माथा टेको, तो उससे क्या होगा?
हम्म।
माथा टेकने से बच्चा तो फर्स्ट आएगा नहीं जब तक पढ़ेगा नहीं।
हम्म।
तो बस हम यही लोगों तक कहना चाहते हैं।
तो अब लग रहा है कि अब लोग जो है जागरूक हो रहे हैं और धीरे धीरे अब जो इस चीज़ों को समझ रहे हैं।
हाँ ये तो बात है, हम भी दो गाँव में गए, एक टिक पोखर एक सलासला गाँव में।
हम्म।
तो वहाँ पे जब वो लोग बोली, हम अपने मन से नहीं बोलते हैं ताकि किसी दीदी को भी दुख लग जाता है, तो हमको ये बात नहीं कि किसी के दिल को ठेस पहुंचाना।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
जब वही दीदी खुद बोली कि वंदना दीदी आप कभी ये पूजा पाठ करती नहीं है, तो हमने उनको मतलब बताया कि कोई भी चीज़ करने से आप अगर बच्चे को पेट में गर्भ में पालती हैं तो क्या सोचकर कि कल ये बच्चा निकलेगा, बच्चा बाहर आएगा तो उसको हम सही व्यवहार पे लाएंगे,
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म।
सही खान पान देंगे, अपने बच्चे को सही तरीके से मतलब देख रेख कर देख रेख करेंगे। तो ये हमको मतलब नज़र आ गया कि वो कल पढ़ लिख कर अच्छा एक डॉक्टर इंजीनियर बनेगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर हम पूजा पाठ करते हैं तो उससे अगर हमारा मतलब निकल कर आता तब ना हम कुछ करेंगे। अगर हम पूजा करते ये सोचकर कि आज हम ये बजरंग बली हम रउरा के सौ गो नारियल चढ़ाई मगर बच्चा फर्स्ट आ जाता तो सौ गो नारियल चढ़ा देम बच्चा के पढ़ाई लिखाई ना, ठीक, लेकिन का वो बच्चा फर्स्ट आ जाई, पास हो जाई, जब तक वो पढ़ेगा नहीं।
हम्म। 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 नहीं। हम्म।
तो वो मतलब हमको नहीं न निकल कर आया वहाँ से, तो हम कैसे इस बात को मान लें।
ये कुतार कु, कुतार्किक है यहाँ सब।
ये सब मतलब जैसे कि अब दिमाग को ग्रसित कर दिया गया है, पहले से ही लोग इसमें ग्रसित हो गए हैं, समझ रहे हैं कि हम अगर पूजा पाठ ना करेंगे तो ये हो जाएगा, अब शगुन हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म।
बहुत लोग दिन पे भी ऑप्शन लेते हैं कि मंगलवार को ये काम नहीं करना चाहिए, इससे अशुभ होता है, बाहर नहीं जाना चाहिए, कुछ अशुभ हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस दिन ये काम तो मान लेते लोग अशुभ है, आज उस दिन नौकरी अगर लग जाए तो उसको ना ले क्योंकि अशुभ है,
हम्म। हम्म।
बच्चा हो जाए तो उनका लड़का हो जाए उस दिन तो।
तो उस दिन किसी का बच्चा हो जाए, मतलब ऐसा ऐसा बात आता है दिन पर भी।
हम्म।
तो हम दिन को नहीं मानते, दिन सब आप जगह पर अपने जगह पर सब सही है, दिन कभी गलत नहीं होता है।
हम्म।
अगर अगर सोमवार को ही कोई गलत हो जाए तब कहेंगे सोमवार दिन गलत है, नहीं ना कहेंगे, इसलिए कि उन लोग को लगता है कि सोमवार दिन सही है और उस दिन गलत हो गया, तब सोमवार का गलत मान लो, मंगलवार को भी हो गया तो मंगलवार, तब पूरा सप्ताह गलत मान के रखो, तब उस दिन कभी बढ़िया से कोई काम मत करो, किसी को पढ़ाओ लिखाओ नहीं, किसी को जॉब के लिए भेजो नहीं बाहर।
नहीं। हम्म।
तो दिन तो सब एक सप्ताह जो है सुपर है, सब अपने जगह पे बढ़िया है।
हम्म। हम्म।
किसी का बच्चा हो जाए उस दिन तो खुशियाँ मनाते हैं लोग।
हम्म। तो कुल मिला के लोग अभी भी ज़्यादातर लोग अंधविश्वास में फंसे।
बहुत लोग अभी हैं ग्रसित में, बहुत लोग हैं अभी, हम भी इसमें, हाँ इससे निकलना चाहिए, इससे बाहर आना चाहिए।
निकलना चाहिए लोग।
और हम भी इस पर अभी काम कर रहे हैं कि लोगों तक यही हम पहुंचाएं कि जो भी अंधविश्वास है इसे ना जाने, इसके बारे में मतलब जाने, इसको ना माने, पूजा ना करे, इसलिए उस करने से कोई मतलब नहीं निकलता है।
हम्म। हम्म।
हम ये भी नहीं करें कि हमारे बौद्ध रीति को अपनाएं, वो भी नहीं कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
उन लोग को जो सही लग रहा है, दिमाग जहाँ तक कार्य कर रहा है, बहुत चीज़ अपने घर में गार्जियन बन के काम करते हैं लोग, तो क्यों इसमें हम अपना दिमाग नहीं लगाएंगे, खाली घर में दिमाग लगाएंगे और बाहर में जो हो रहा है उसमें दिमाग नहीं लगाएंगे कि हम किस चीज़ को पूज रहे हैं।
हम्म। हम्म।
पूजने का मतलब पूरी जानकारी इसी तरह है, हम जब पूरा जानेंगे नहीं तब तक मानेंगे नहीं।
हम्म। तो देखिए ये वंदना जी थी और बेहतरीन तरीके से जो आ, हिंदू फेस्टिवल होते हैं उस पर अपनी राय रखी। इसको आप कैसे देखते हैं कमेंट कर दीजिए। और ये वीडियो Jantantra Khabar के यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जो है शेयर करके पहुंचाइए ताकि लोगों को भी पता चले कि आखिर जो दीपावली है, जो धनतेरस है, इसकी क्या है सच्चाई। बहुत बहुत धन्यवाद।